हेलो एवरीवन, आज हम दो मिनट में टेस्टी Upma बनाना सीखेंगे। हमें उसके लिए लेना है चने की दाल, उड़द धुली दाल, राई, करी पत्ता और कच्चा सींगदाना, और साथ में मैंने लिया है एक आलू और दो प्याज। आलू को छोटा-छोटा काट के उबाल लें, उसमें थोड़ा सा नमक डाल लें और एक तरफ हमने कढ़ाई चढ़ाई है, उसमें तेल गरम करा है। एक स्पून तेल ही लेना है और उसमें हमने जो इंग्रेडिएंट्स आपको बताए थे उनको पोर कर दीजिए और थोड़ी सी हींग भी डाली है मैंने शुरू में। इसको अच्छे से करछी से चलाते रहिए जिससे कि जले ना। फिर हमने प्याज को बारीक बारीक काट लिया और हमने उसमें ऐड कर दिया है। फिर हमने जो ये नमक, जो पिंच ऑफ हल्दी और धनिया पाउडर लिया, उसको भी हमने ऐड कर दिया। फिर मैंने सूजी एक कटोरी ली है, ये तीन जनों के लिए है ये रेसिपी। तो हमने फिर सूजी को भी उसमें डाल दिया, अ, कढ़ाई में और उस मसाले के साथ उसको भी हम रोस्ट कर रहे हैं। फिर मैंने डेढ़ चम्मच नमक डाला है। नमक आप स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हैं। इसमें एक बात ध्यान रखनी है कि हमें जो फ्लेम है उसको हाई और लो दोनों पे रखना है। आलू को मैंने चेक किया, उबल गए हैं, उनको मैंने छान लिया। अब मैंने आलू भी इस कढ़ाई में ऐड कर दिए और इनको मिलाकर मैं हल्के हल्के करछी से रोस्ट कर रही हूँ। इसके बाद हमने एक लीटर अब पानी की बॉटल ली है। अभी आपको मैं अंदाज़ा दिखा रही हूँ कि हमें वन लीटर पूरा नहीं डालना है। एक कटोरी सूजी में एटलीस्ट थ्री फोर्थ बॉटल पानी ही डलेगा। अगर आपको ज़्यादा लूज़, अ, Upma खानी है तो आप ज़्यादा पानी डाल सकते हैं, पर ये परफेक्ट है। अ, अब आप ये देख रहे हैं मैं, अ, फ्लेम को कभी हाई कर रही हूँ उबाले के लिए और कभी लो कर रही हूँ। अच्छे से धीरे-धीरे हिलाते रहिए और आपकी Upma तैयार हो जाएगी। मैंने शुरू में ऑयल बहुत कम लिया है क्योंकि मुझे ऊपर से घी डाल के खाना टेस्टी लगता है, तो आप भी ये ट्राई कर सकते हैं। अगर आप diet conscious हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, थोड़ा सा डाल सकते हैं। फिर हमने फ्लेम को ऑफ कर दिया और हमारी गरम-गरम Upma तैयार है। आप चाहें तो शुरू में सीजनल वेजिटेबल्स भी डाल सकते हैं।
Morning breakfast is ready. Enjoy with Neena.